दोस्तो आज फेल एक जबर्जिस्त कहानी लिखाता है, जोस्तो अगर कहानी अच्छा लगे तो हम आज जेले बहुत सब्सक्राइब जेलों करें बहुत समय पहले की बात है, हिरन्याक्ष्टा एक बेटा था, जिसका नाम अंधत था, अंधत ने तपस्या के द्वारा ब्रह्मा जी की खिर्पा से नमारे जाने का वर प्राप करके ध्रलोकी का उप्भू करते हुए इंद्र लोक को जीत लिया और वह इंद्र को पीरित करने लगा, देवता गन उससे दर कर मंदर परवत की गुफा में प्रविष्ट हो गए, महा उसके समस्त राक्षिसों को भस्न करके अंधत को अपने त्रिशू से बींद डाला, यह देखकर ब्रह्मा, विष्णु आदी सभी बेकर हर्शस्वनी करने लगे, त्रिशू से बिंदी हुए उस अंधत के मन में साथ्वित भाव चाकरत हो गए, मह सोचने लगा शिवकी ख चाहते हो, अंधत में गद्गत बारी में महेश्वर से कहा है भगवन, यदि आप मुझे पर प्रसन है तो मुझे यही वर प्रदान करें कि आपने मेरी सदा भक्ति हो, अंधत का वचन सुनकर शिवने उस देतेंड को अपनी दूलब भक्ति प्रदान किया और ठिशू से उ